Hello friends, welcome to mystery jungle. हाथी इस दुनिया का एक विशाल और ताकतवर जानवर है। थलचर प्राणियों में हाथी सबसे भारी जानवर है। वैसे तो हाथी एक जंग, जंगली जानवर है, लेकिन मनुष्य के द्वारा हाथी को उचित ट्रेनिंग देकर सदियों से पालतू बनाया जा बनाया आता जा रहा है। तो आइए दोस्तों, हाथी की रोचक जानकारी जानने का प्रयास करते हैं। धरती के सभी जानवरों में यह सबसे अलग प्राणी है। हाथी की पहचान उसकी लंबी सूंड और उसके भारी शरीर से होती है। हाथी की सूंड की मांसपेशियां बहुत मजबूत होती है। इसकी सूंड की बहुत ही उपयोगी है, जो नहाने और खाना तोड़कर खाने में काम आती है। इसकी सूंड की वजन एक सौ तीस किलोग्राम के आसपास होता है। हाथी एक शाकाहारी प्राणी है जो पेड़ों की छोटी टहनियां, पत्तियां और फल खाते हैं। पालतू हाथी केले और गन्ने भी खाते हैं। मनुष्य ने इस प्राणी को पालतू बनाकर बहुत ही उपयोगी बना दिया। पुराने जमाने में हाथी का उपयोग सेना में किया जाता था। युद्ध में यह जानवर किसी हथियार से कम नहीं होता था। राजा महाराजा अपनी सेना के बेड़े में घोड़ों के साथ हाथी भी रखते थे। हाथी की उम्र सौ सालों से भी ज्यादा होती है। हाथी अपने भारी शरीर का वजन पैरों से उठाता है, जो बहुत मजबूत होते हैं। आठ, हाथी आठ फीट से भी ज्यादा ऊंचा होता है। धरती पर हाथी की प्रजातियों को दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो होता है एशिया का हाथी और दूसरा होता है अफ्रीका का हाथी। हा, हाथी अफ्रीका, भारत, श्रीलंका, बर्मा जैसे देशों में पाए जाते हैं। थाईलैंड में सफ़ेद हाथी भी पाया जाता है। और सबसे रोचक बात यह है कि हाथी भारी भरकम शरीर का होते हुए भी पानी में तैर सकता है। हाथी के शरीर में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए हाथी अपनी कान हिलाकर गर्मी बाहर निकालता है। अगर आपने कभी हाथी को अपने लंबे कान हिलाते हुए देखा होगा तो समझ लेना कि वह गर्मी बाहर निकाल रहा है। और एक बात दोस्तों, प्रजनन प्रकृति का सबसे महत्वपूर्ण तत्वों में से एक है। यह हर प्रजाति का निरंतरता सुनिश्चित करता है और हर प्रजाति इसे अलग तरह से करते हैं। हाथी की दुनिया में मादा आमतौर पर लगभग पंद्रह से सोलह साल की उम्र में मम्मी बनने के लिए तैयार हो जाती है और अपने जीवन काल में बारह बछड़ों को जन्म दे सकती है। जब तक हम मानव के गर्भकाल को केवल नौ महीने में लंबा मानते हैं, आभारी है कि आप हाथी नहीं हैं। एक मादा हाथी के लिए औसत गर्भधारण अवधि बाईस महीने के होते हैं, जो कि बहुत लंबा समय होता है दोस्तों। Thank you. अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.